नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर McxsureGain के इस वीडियो ट्यूटोरियल में। मैं हूं आपका दोस्त प्रवीण राणा और आज के इस वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे Pivot पॉइंट्स इंडिकेटर की। इसमें क्या होता है कि हमें Pivot Support और रेजिस्टेंस के लेवल्स मिलते हैं। बहुत सारे लोगों का हमारे पास मैसेज आया था कि Pivot पॉइंट वाला इंडिकेटर चाहिए, क्योंकि MT4 जो यूज़ करते हैं MetaTrader Charting Platform, उन्हें एनालिसिस करने के लिए Pivot Support Resistance की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। तो ये वीडियो उन्हीं के लिए है जिनको भी Pivot पॉइंट का या Support Resistance का इंडिकेटर चाहिए, वो दिए हुए लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। और इंडिकेटर किस तरीके से काम करता है उसके इनपुट्स के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। दोस्तों इसमें मैं आपको बताऊं कि चार तरीके के पिवट्स हमने दिए हैं। कैमरेला है, फिबोनाकी है, वुडी है और स्टैंडर्ड Pivot जो नॉर्मल होता है वो वाला है। ठीक है, चारों को अलग-अलग तरीके से आप लगा के ड्रॉ कर सकते हैं। चार्ट में आपको लाइंस दिख जाएंगी Support Resistance की। साथ ही साथ अगर उनके मिड लेवल भी आप निकालना चाहते हैं तो वो भी उस इंडिकेटर में अवेलेबल है, आपको देखने को आराम से मिल जाएंगे। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन जो भी व्यूवर्स हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, क्योंकि आपके सब्सक्रिप्शन से हमें प्रोत्साहन मिलता है और भी ज़्यादा अच्छे अच्छे वीडियोस बनाने का। दूसरा दोस्तों, ये इंडिकेटर जिसकी अभी मैं बात कर रहा हूँ वो फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा, आप डाउनलोड करके रन कर सकते हैं, कोई भी आपको कॉस्ट पे नहीं करना है। तो चलिए बिना समय गवाए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों ये इंडिकेटर जो मैंने आपको बताया वो है MetaTrader 4 के लिए, और वो सिर्फ MetaTrader 4 में ही काम करेगा। अगर आप MetaTrader 5 में या और किसी ट्रेडिंग व्यू में, अगर एक और किसी चीज़ में इसको रन करते हो तो ये रन नहीं होगा, चलेगा नहीं। कई बार क्या होता है कि लोग पूछते हैं कि MT4 का इंडिकेटर MT5 में चलाना नहीं चल रहा है, ये प्रॉब्लम आ रहा है, वैसे प्रॉब्लम आ रहा है, जो है इसमें काम नहीं करेगा। ठीक है, आपका जो MT4 का है वो MT4 में ही काम करता है। तो ये MetaTrader 4 प्लेटफॉर्म है। ठीक है, अब हमें क्या करना होगा, सबसे पहले हमें इंडिकेटर डाउनलोड करना होगा। दोस्तों सबसे पहले इंडिकेटर डाउनलोड करने के लिए हमें जाना होगा ये गूगल क्रोम पर। ठीक है, गूगल क्रोम पे हमें लिखना है W W W bit dot ly forward slash M S G A B S. ठीक है, ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ठीक है, याद करने की ज़रूरत नहीं है। जब आप ये लिंक पे जाएंगे तो यहाँ पर आपको यहाँ पे काफ़ी सारे इंडिकेटर, यहाँ पे जो ऑल Pivot MSG है ये वाला इंडिकेटर आपने डाउनलोड कर लेना है। ठीक है, डाउनलोड करेंगे तो इस तरीके से डाउनलोड हो जाएगा, शो इन फोल्डर में दिखेगा, शो इन फोल्डर से आपको इसे कॉपी कर लेना है। उसके बाद आपको आना है अपने MetaTrader 4 में, और MetaTrader 4 में आके आपको फाइल में जाके ओपन डेटा फोल्डर में जाना है, और ओपन डेटा फोल्डर में जाने के बाद आपको करना है MQL4 और Indicators, और यहाँ पे आप जो है या तो आप कोई फोल्डर बना लो, जैसे मैं एक नया फोल्डर बना देता हूँ।
मैंने न्यू फोल्डर पे गया और मैंने यहाँ पे लिखा पीवट्स, ठीक है, पीवट्स लिखा और उसके बाद मैंने इसको डबल क्लिक किया और यहाँ पे पेस्ट कर दिया। सेपरेट फोल्डर बनाने से ये रहता है कि सेपरेट कैटेगरी के Indicators को आप एक जगह रख सकते हो। तो ये मैंने इसको कर दिया, ठीक है। अब मुझे राइट क्लिक करना है चार्ट में और रिफ्रेश पे क्लिक करना है। तो जैसे ही मैं रिफ्रेश पे क्लिक करूँगा, यहाँ पर आप देखेंगे कि फोल्डर एक दिखाई देगा हमें Pivot के नाम से। उस पर जब डबल क्लिक करेंगे, यहाँ डबल क्लिक करेंगे तो यहाँ पे इनपुट्स आ रहे हैं, ठीक है दोस्तों। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है इनपुट्स को जानना आपका, ठीक है, इसलिए इसको वन बाय वन देखिएगा। ये Pivot पॉइंट की सेटिंग है। इसमें सबसे पहले लिखा है बेसिक पिवट्स, यानी कि जो नॉर्मल वाले पिवट्स होते हैं। जब आप इस पर डबल क्लिक करेंगे तो अलग-अलग चार फॉर्मूले आ रहे हैं, ठीक है, चारों अलग-अलग फॉर्मूले के हिसाब से फिबोनाची, कैमरेला, वुडी के हिसाब से यहाँ पे दिखा रहा है, ठीक है। उसके बाद लिखा रहा है यहाँ पे सेकंड ऑप्शन है draw floor mid pivot points, यानी कि मीडियम अगर Pivot पॉइंट्स भी निकालने हैं, दिखाने हैं तो उसको आप येस कर सकते हो। मैं इसको फिलहाल नो ही रखूँगा। तीसरा ऑप्शन है यहाँ पर शो प्राइस लेवल, यानी कि प्राइस का जो लेवल है, यानी कि कितने सपोर्ट कितने पे है, प्राइस Pivot कितने पे है, उन सब चीज़ों का अगर प्राइस आपको देखना है तो इसको ट्रू करना है या येस करना है, ठीक है। तो ये मैंने येस किया हुआ है। टाइम फ्रेम वन वन डे, ठीक है, यहाँ पे अलग-अलग टाइम फ्रेम में है, उनके हिसाब से आप चार्ट को सेट कर सकते हो, उस अलग-अलग हिसाब से आपके Pivot पॉइंट निकल के आएंगे। मैं प्रेफर करूँगा कि आप डेली टाइम फ्रेम को यूज़ करें, क्योंकि ज़्यादातर डेटा के लिए डेली टाइम फ्रेम ज़्यादा बेस्ट रहता है, ठीक है। उसके बाद आ गया Pivot टाइम लेवल सेटिंग। यहाँ पर आप देखिए ये लिखा हुआ है custom message before pivot name. इसमें अगर आप कुछ भी लिख देते हैं, जैसे सिंबल का नाम लिखना है तो सिंबल का नाम लिख दिया तो निफ्टी उसके आगे वो चीज़ें लिखी आएंगी, वो मैं अभी आपको रन करके दिखाऊंगा जब दिखाऊंगा, ठीक है। शॉर्ट लाइंस ड्रॉ करनी है, ये यस या नो लाइंस, मतलब जो लाइन है लेवल की जो लाइन है वो शो करनी है नहीं करनी है, ठीक है। लाइन की लेंथ कितनी होनी चाहिए वो यहाँ पर डल रही है, आप लाइन की लेंथ बढ़ा घटा सकते हैं। लाइन स्टाइल सॉलिड रखना है, डैश रखना है, डॉटेड रखनी है, डैश डॉट रखनी है या डैश डॉट डॉट रखनी है, ठीक है। तो इसमें अलग-अलग तरीके से आप चेंज कर सकते हैं, वो मैं करके अभी दिखाऊंगा। लाइन की विड्थ वन रखनी है, टू रखनी है, जितनी मोटी लाइन रखनी है उस हिसाब से। फॉन्ट क्या रखना है, एरियल रखना है और कोई और फॉन्ट चेंज करना है यहाँ पे नाम लिख सकते हो, ठीक है। फॉन्ट का साइज़ कितना रखना है उसकी वैल्यू दी हुई है। और level shift right to left या लेफ्ट टू राइट जैसे भी करना वो उसकी वैल्यू लिखी हुई है। आप इसमें जब वैल्यू चेंज करेंगे उस हिसाब से जो लेवल है उनकी जो पोजीशन है वो लेफ्ट राइट को चली जाएगी, ठीक है। Level use same colour no, same colour के लेवल यूज़ करने हैं नहीं, अगर सेम कलर के करने यस कर सकते हो। लेवल का कलर यहाँ पे डालोगे उसको उसको उसी कलर के दिखाएगा सारे के सारे, ठीक है। तो अब यहाँ पे मैं इसको ओके करता हूँ। तो जैसे मैंने ओके किया, ये देखो अलग-अलग कलर के हिसाब से सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल आ रहे हैं। यहाँ पे जो ये नीचे पर्पल कलर का आ रहा है ये Pivot पॉइंट है, ठीक है। इसके आगे वैल्यू लिखी आ रही है, रेजिस्टेंस के आगे रेजिस्टेंस की वैल्यू रेजिस्टेंस फोर थ्री टू one, नीचे सपोर्ट टू थ्री फोर, जो भी सपोर्ट आपको रेजिस्टेंस चाहिए वो सब लेवल यहाँ पे लिखे हुए आ रहे हैं। अब यहाँ पे अगर आपको चाहिए कि लेवल के हिसाब से देखो जो मैंने दिखाया था आपको लाइन, ठीक है, लाइन आपको अगर डॉट में रखनी है तो आप इसको डॉट कर दोगे। डॉट करने के बाद जब आप इसे क्लोज करोगे तो ये देखो लाइन जो है वो डॉटेड लाइन यहाँ पे दिखाई दे रही है, डॉटेड लाइन दिखाई दे रही है। इसके बाद अगर आपको इसको चेंज करना है तो आप इसको चेंज कर सकते हो, ठीक है। नीचे यहाँ पे डैश डॉट का ऑप्शन आ रहा है, अगर इसको चेंज करते हो तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इसकी ये लाइन जो है डैश और डॉट डैश डॉट इस तरीके से चेंज होगी। तो ये भी आप अपने हिसाब से, जिस हिसाब से आपका चार्टिंग में आपको मज़ा आए उस हिसाब से आप इन चीज़ों को कर सकते हो। उसके बाद ये फ़ॉन्ट है, ठीक है। फ़ॉन्ट को मैं अगर कोई और करता हूँ, ठीक है, यहाँ पे देखिए मैं फ़ॉन्ट चेंज करता हूँ। अभी मैंने फ़ॉन्ट चेंज किया, हालांकि इतने छोटे से मैं आपको समझ में नहीं आएगा, लेकिन थोड़ा सा फ़ॉन्ट इसमें चेंज हुआ है। कई बार पोजीशन के हिसाब से आपको फ़ॉन्ट अच्छा लगेगा, ये वाला कैलिब्री लगाना है या और कोई भी लगाना है। देखिए मैं आपको एक और दूसरे फ़ॉन्ट के हिसाब से बताता हूँ। इस फ़ॉन्ट में आपको ज़्यादा न समझ में आएगा ये। जो, जो भी फ़ॉन्ट आपको डालना है, फर्स्ट लेटर जो है वो जो है ना कैपिटल होना चाहिए, उसके बाद के स्मॉल लिखने हैं, ठीक है। ये देखो यहाँ पे फ़ॉन्ट चेंज हो गया ना, तो इस हिसाब से ये भी चेंज हो सकते हैं। अभी आते हैं हम इनके लेवल्स को चेंज करने के लिए, तो जो भी था हमारा यहाँ पे इसको फिबोनाची करना है तो फिबोनाची कर देखते हैं। फिबोनाची करेंगे तो फिबोनाची के हिसाब से ये लेवल्स यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। ये देख, देख रहे हो आप, ये लेवल्स जो है फिबोनाची के हिसाब से दिखाई दे रहे हैं। अगर हमें और दूसरा हिसाब से चेंज करना है, कैमरीला का लगाना है, तो आप कैमरीला के हिसाब से भी यहाँ पे लेवल्स लगा सकते हो, ठीक है। ये कैमरीला के लेवल्स यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं आपको Pivot Support Resistance के। तो जो ये आ, पर्पल वाली लाइन है वो है आपकी Pivot की लाइन, उसके ऊपर रेजिस्टेंस है, उसके नीचे सपोर्ट लाइन है। उसके बाद अगर आपको यहाँ पे चेंज करना है, वुडी के हिसाब से लगानी है तो आप वुडी के हिसाब से लगा सकते हो। इसको आप ओके करेंगे तो यहाँ पे ये देखो ये आ गया resistance, pivot, support, support one, support two, resistance two, ऊपर आ रहा होगा रेजिस्टेंस थ्री। तो इस तरीके से ये काम करता है, ठीक है। आपको अगर मान लीजिए इसको यूज़ करना है तो सिंपल सा प्रोसेस मैंने आपको बताया था। फाइल में जाना है, ओपन डेटा फोल्डर में जाना है और यहाँ पे एम क्यू एल में जाके Indicators में या तो डायरेक्ट पेस्ट कर दो या कोई फोल्डर लिख दो जिसको भी फोल्डर के हिसाब से आपको याद रहेगा, ठीक है। फोल्डर डालोगे तो फोल्डर डाल सकते हो, नहीं तो नॉर्मल डाल सकते हो, ठीक है। ये फ्री है, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and happy trading.